So hey guys welcome back to our series जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं stock market from the very basics till the very advance level. And अगर आप इसके नोट्स बनाए तो I hope आप भी बन सकते हैं एक pro trader. From the scratch हमने आपको अब तक सिखाया कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे बनाया जाता है, अलग अलग कंटिन्यूएशन पैटर्न्स क्या होते हैं कैंडल स्टिक्स में, अलग अलग रिवर्सल पैटर्न्स क्या होते हैं कैंडल स्टिक में, फोर पैटर्न सेटअप क्या होता है, फाइव पैटर्न सेटअप क्या होता है। एंड अब हम आपको लेके आने वाले हैं chart patterns पे। chart pattern में हमने अब तक सीख लिया डबल टॉप क्या होता है, डबल बॉटम क्या होता है, हेड एंड शोल्डर पैटर्न क्या होता है, माउंटेन हिल क्या होता है, डाउ थ्योरी क्या होती है। एंड अब हम आपको सिखाने वाले हैं triple top ट्रिपल बॉटम। बहुत लोगों ने इसको कंफ्यूजिंग बना दिया कि यार डबल टॉप और triple top बहुत अलग अलग है, इनमें क्या क्या डिफरेंसेस हैं, इनके रूल्स कितने अलग अलग हैं। आज मैं आपकी सारी कंफ्यूजन इसी वीडियो में ख़त्म करने वाला हूं, जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं कि triple top and triple bottom को ट्रेड कैसे किया जाए, उनमें स्टॉप लॉस एंड टारगेट कैसे लगाया जाए एंड उनके रिस्क टू रिवॉर्ड को कैसे मेंटेन किया जाए। एंड प्रैक्टिकली आपको मैं चार्ट्स पे दिखाने वाला हूँ। इस थियोरेटिकल क्लास के बाद हम आपको प्रैक्टिकल एक इसकी वीडियो भी देने वाले हैं। इसी वीडियो के अंदर आपको दिख जाएगी, जिसमें आपको समझ आएगा कि उसमें कौन से स्टॉक्स में बहुत अच्छे से काम करता है एंड किस तरीके से हम इसमें अपने टारगेट्स अचीव कर सकते हैं। So let's dive into this video, जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं triple top and triple bottom. So guys, सबसे पहले तो अपने दिमाग से ये कंफ्यूजन निकाल दो कि डबल टॉप और triple top में बहुत ज़्यादा फर्क है। सो, आपको बताने वाले अब हम कि डबल टॉप और triple top में बेसिक फर्क क्या होता है। सो डबल टॉप ऐसी पैटर्न फॉर्मेशन है जो stock बढ़ने के बाद एक डबल टॉप बनाएगा जिसका हाइट ऑलमोस्ट सेम होगी। सो let's suppose ये हंड्रेड है। Triple top क्या होगा, मार्केट एक कंसोलिडेशन में चले जाएगा, जिसको हम कहते हैं बॉक्स पैटर्न। एक बॉक्स पैटर्न में चले जाएगा एंड जैसे ही यहाँ पे आएगा तो ये सपोर्ट बन जाएगा एंड ऊपर जाएगा तो ये रेजिस्टेंस बन जाएगा, जिसको हम कहते हैं मार्केट एक कंफ्यूजिंग स्टेट में है कि ऊपर जाना है नीचे जाना है। नीचे आता है तो डिमांड बढ़ जाती है, ऊपर जाता है तो सप्लाई बढ़ जाती है। क्या मतलब, ऊपर आता है तो बियर्स धक्का मारते हैं नीचे, और नीचे आता है तो बुल्स धक्का मारते हैं ऊपर। तो ये समझ नहीं आ रहा कि stock ऊपर जाना चाहिए या नीचे जाना चाहिए, ओनली then triple top बनता है। क्या मतलब, सो जनरली एक बहुत बढ़िया ट्रेंड के बाद जब मार्केट हॉल्ट करती है, जब मार्केट कंसोलिडेट करती है, तो हमें triple top जैसा कुछ देखने को मिल सकता है। इसमें क्या होगा, let's suppose ये 80 है एंड यहाँ से 100 गया प्राइस, वापस 80 पे आया, डिमांड हिट करी, वापस 100 गया, डिमांड हिट करी, वापस ऊपर गया, सप्लाई हिट करी, तो ये 100 पे वापस आ गया एंड वापस नीचे 80 पे आ गया। क्योंकि हमें तीन टॉप्स दिख रहे हैं एक साथ, तीन बॉटम दिख रहे हैं एक साथ, इसलिए हम इसको कहते हैं triple top. अब I hope आपकी कंफ्यूजन क्लियर हो गई होगी कि triple top क्यों बोला जाता है। अगर ये चार बार टॉप लगाए तो हम इसको कहेंगे फोर टाइम टॉप। तो इसीलिए triple top डबल टॉप बहुत कॉमन है, क्योंकि इसके बाद जनरली stock अपनी पोजीशन चेंज कर लेता है, यहाँ से हमें जनरली ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है। अब क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा एग्रेसिव है तो इसमें हो सकता है हम रीटेस्ट की वेट भी ना करें, 25-50% पोजीशन यहीं बना लें एंड अगर रीटेस्ट हुआ तो हम 50% पोजीशन ऐड कर लें या फिर इसी को राइट करें नीचे की तरफ। एंड इसमें टारगेट क्या मिल सकता है हमें, मिनिमम ये बॉक्स की डेप्थ which is 20 points नीचे, तो अगर 80 से 20 पॉइंट्स नीचे गए तो 60 पॉइंट्स।
सो टी वन हमारा होना चाहिए सिक्सटी पॉइंट्स एंड यहाँ पे हमारा जो स्टॉप लॉस है वो इसका हाई नहीं रहेगा, बॉक्स का हाई नहीं रहेगा, वो हमारा रहेगा लास्ट जो भी रेंज बनी है। So let me show you, अगर ये Triple Top है एंड ऐसा कुछ बन रहा है तो यहाँ पे हमने अगर ब्रेकडाउन किया एंड ये 80 है, ये 100 है, तो हमारा फर्स्ट टारगेट 60 रहेगा। ये आपको समझ आ गया। अब हम सोचेंगे इसका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, क्योंकि स्टॉप लॉस इतनी दूर है एंड इतनी बड़ी रेंज है तो हम इतनी दूर का स्टॉप लॉस नहीं, around 50% of this which is 90 के आसपास का हम स्टॉप लॉस रखेंगे, या फिर इसके नियरेस्ट जो भी स्विंग लो बन रहा होगा, जैसे सपोज अगर stock ऐसे बनाता हुआ आ रहा होगा तो ये वाला स्विंग लो जो होगा हमारे इस ब्रेकडाउन का स्टॉप लॉस रहेगा। तो इस तरीके से आप अपना रिस्क टू रिवॉर्ड बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर पाओगे। One is to three, one is to four इसमें आप इजीली ले पाओगे। क्या मतलब, अगर आप एक रुपये छोड़ रहे हो लॉस के लिए तो तीन रुपये प्रॉफिट कमाओगे, अगर आप एक रुपये छोड़ रहे हो लॉस के लिए तो चार रुपये प्रॉफिट कमाओगे। That is how you can trade double top. Similarly अगर डबल बॉटम की बात करें तो क्या होगा, stock गिरता हुआ आ रहा होगा एंड यहाँ पे कुछ बेस बनेगा stock का, इसको हम कहते हैं बेस फॉर्मेशन। तो यहाँ से हमें वापस दिखेगा stock ऊपर बढ़ता हुआ ऐसे ट्रिपल बॉटम बनाते हुए, देखने में लगेगा कि मार्केट कंफ्यूजिंग स्टेट में है, बट वो अपने एक chart pattern बना रहा होगा। एंड अगर आप विजिलेंट हो, अगर आप मोस्ट इंपॉर्टेंट आप चार्ट्स को स्टडी करो, अलग अलग चार्ट्स को अलग अलग टाइम फ्रेम पे देखो एंड समझो कि कौन सा पैटर्न बनने जा रहा है। एंड पैटर्न बनते के साथ साथ आपका दिमाग बन जाना चाहिए कि ये पैटर्न अगर बना तो मैं ट्रेड लूंगा, मैं पैटर्न से पहले ट्रेड नहीं लूंगा, पैटर्न के बाद ट्रेड लूंगा। सो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ कहीं आप अपना, अ, फिफ्टी परसेंट पोजीशन ऐड कर सकते हो एंड रिटेस्ट के बाद वापस फिफ्टी परसेंट और ऐड कर सकते हो। एंड इसका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, वही ये स्विंग का लो या fifty percent of this, uh, box. Let's suppose कि ये फिफ्टी है एंड ये हंड्रेड है, सो आपका स्टॉप लॉस रहेगा अराउंड सेवेंटी फाइव, ये सेवेंटी फाइव से आके आसपास जो भी स्विंग होगा हम वहाँ पे कहीं लेंगे। एंड then हमारा टारगेट क्या रहेगा, सो क्योंकि ये फिफ्टी पॉइंट्स था तो वन फिफ्टी हमारा target one and plus fifty points और हमारा target two which is two hundred हमारा टारगेट टू। एंड इसके बाद अगर और ऊपर जा रहा है stock तो आप ट्रेल कर सकते हो एंड इसको होल्ड करके जा सकते हो, क्योंकि ये बाइंग की तरफ पोजीशन है तो इसमें थोड़ा सा रिस्क कम है, सेलिंग में थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा होता है कि मार्केट्स का जो नेचर है वो जनरली बुलिश होता है। मतलब इंसान हो या मार्केट, फाइनेंशियल लैंग्वेज में बोला जाता है इंसान हो या मार्केट, आखिर में जाना तो ऊपर ही है। तो इसलिए आप जब ऊपर के लिए लेते हो आप थोड़ा सा कंजर्वेटिव, आप थोड़ा सा कम डरते हो, क्योंकि अगर मार्केट वन फिफ्टी तक भी रह गया तो भी आप प्रॉफिट लेके ही जाओगे। सो इसीलिए आप इसको ट्रेल करने में आसानी रख सकते हो। I hope theoretically मैंने आपको double top and triple top में फर्क समझा दिया होगा। डबल बॉटम क्या है, वो सिर्फ बनता है जब stock एकदम तेजी से गिरा हो एंड यहीं पे रिवर्सल के साइन कुछ दिखा रहा हो, कुछ ऐसा सा, या फिर कुछ ऐसा गिरा हो एंड तेजी से शार्प रिकवरी दिख रही हो, तो हमें कुछ ऐसा दिखता है। अगर हम triple top ट्रिपल बॉटम की बात करें तो वो एक बेस पैटर्न में बनाया जाता है।
अगर हम डबल बॉटम डबल टॉप की बात करें तो वो एक रिकवरी के साइन माने जाते हैं। सो ये बेसिक फर्क है triple top triple bottom double top double bottom में। अब now let show you in charts practically कि ये कैसे काम करते हैं, इनका स्टॉप लॉस टारगेट हम कैसे रिफाइन एंड डिफाइन कर सकते हैं एंड अपना रिस्क रिवॉर्ड किस तरीके से बढ़ा सकते हैं।
सो गाइस, सबसे पहले Triple Top का एग्जांपल दिखाने के लिए हम आपको लेके आ चुके हैं टाटा कंसल्टेंसी के चार्ट पे, टीसीएस के चार्ट पे एंड इंट्राडे में हम आपको दिखाने वाले हैं एकदम रिसेंट एग्जांपल जहां पे हम आपको दिखाएंगे Triple Top ने किस तरीके से काम किया एंड आगे क्या कर सकता है। सो, हम आपको दिखाने वाले हैं सिक्स फेब को पंद्रह मिनट पे चार्ट्स बन रहे थे एंड चार्ट्स ने कैसा परफॉर्म किया। तो सबसे पहले हमें दिख रहा है कि ये एक टॉप बनाया, ये एक सेकेंड टॉप बनाया एंड यहाँ से एक थर्ड टॉप बनाया। सो ये हमारी नेकलाइन रहेगी। इसका ब्रेकडाउन आते ही हमें क्या देखने को मिला, एक बहुत ही बढ़िया डाउन साइड का trade. So let me show you. इसमें हमारा जो Triple Top का जो हाई रहेगा वो रहेगा अराउंड दिस लेवल एंड जो हमारी नेकलाइन रहेगी वो रहेगी अराउंड दिस लेवल. सो ये एग्जैक्ट Triple Top आपको नहीं दिख रहा होगा, बट आपको हमेशा टेक्स्ट बुक चार्ट्स के हिसाब से चार्ट्स नहीं दिखते, थोड़ा सा आपको कैलिब्रेट करना पड़ता है उसको ऊपर नीचे के हिसाब से, स्पेशली इंट्राडे में जहां पे वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा हो। एंड ये हमें कब देखने को मिला, जब मार्केट ऑलरेडी काफी ज्यादा ऊपर जा चुकी थी। सो यहां से मार्केट काफी ज्यादा ऊपर जा चुकी है, यहाँ पे हमें ये टॉप, देन ये टॉप, देन ये टॉप, सो तीन टॉप्स देखने को मिले। एंड यहाँ से जैसे ही हमारा ब्रेक डाउन आया तो हम देखेंगे, एक बारी लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन लगा के आपको दिखाऊं, इस रीटेस्ट पे ये हुआ वापस रीटेस्ट, इस रीटेस्ट के ब्रेकडाउन यहाँ पे हमने वापस पोजीशन बनाई एंड हमारा स्टॉप लॉस क्या रहना चाहिए इसी स्विंग के हाई के थोड़ा सा ऊपर। एंड अगर हम टारगेट देखें ऑलरेडी हमें one is to one point eight seven का टारगेट नीचे की तरफ मिल चुका है। सो अगर आप देखें, आप इसको होल्ड भी करें तो भी आप इसको और लंबा तक लेके जा सकते हैं, बट अगर आपने अभी भी एग्जिट कर दिया होगा तो भी आप ट्वेंटी फेब तक ऑलरेडी अराउंड दो, दो सवा दो के आसपास वाली कैंडल के आसपास आपने one is to one point eight seven का टारगेट बुक कर लिया होगा। एंड आपने देखा होगा कितने छोटे टाइम फ्रेम में कितना बढ़िया तरीके से हमें ट्रेड मिल सकता है। And believe me and imagine कि अगर आप डेली में इसको देखें, ऑल्दो बहुत रेयरली ये बनता है, बट अगर आपको देखने को मिलता है डेली में एंड इसका breakdown with retest with good volume देखने को मिलता है, तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करेगा। अगर देखें जब हमारा ब्रेकडाउन की वॉल्यूम आई तो ब्रेकडाउन की वॉल्यूम जो थी नॉर्मल कैंडल से बहुत ज़्यादा थी, ऑल्दो ग्रीन कैंडल से कम है, बट ये रेड कैंडल की जो वॉल्यूम है पिछली रेड कैंडल से ज़्यादा है। इससे हम कंफर्मेशन भी ले सकते हैं। एंड हमारे को दिख रहा है कि मार्केट ऑलरेडी ऊपर है तो थोड़ा सा स्ट्रेच आउट हो चुकी है, तो यहाँ से थोड़ा सा गिर सकती है, ये देख के भी हम ट्रेड ले सकते हैं। एंड ऑब्वियसली हमारे अगर स्टॉप लॉसेस हिट होंगे तो वो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से हमें बचा लेंगे, क्योंकि अगर हम दो से तीन ट्रेड बना रहे हैं तो एक में ही प्रॉफिटेबल रहे तो भी हम नेट नेट प्रॉफिट में निकलेंगे। सो ये हमारा Triple Top का बहुत ही रिसेंट एग्जांपल टीसीएस में आपको दिखाने वाला हो गया। इंट्राडे में इन्फोसिस का एग्जांपल लेके आगे आने वाले हैं, हम आपको पंद्रह मिनट में दिखाएंगे कि इन्फोसिस ने ट्रिपल बॉटम कब बनाया। सो अराउंड नाइन फोर्टी फाइव तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस, बहुत ही रिसेंट एग्जांपल है जो हम आपको दिखाने वाले हैं। तो एक बारी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ।
सो, इस ट्रिपल बॉटम की हम बात कर रहे हैं। अगर हम देखें यहाँ से मार्केट नीचे गई, एक टॉप बनाया, देन वापस नीचे गई, टॉप बनाया, एंड वापस नीचे गई, एक टॉप बनाया। ये Triple Top में हमारी ये नेकलाइन एंड ये हमारा नीचे का लेवल रहेगा एंड ये Triple Top को हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। So let me show you. ये हमारी इसकी नेकलाइन रहेगी एंड अगर हम इसका बॉटम देखें तो ये कहीं हमारा बॉटम बन के आ रहा है। ये ऑब्वियसली एकदम परफेक्ट ट्रिपल बॉटम नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, बट इंट्राडे में इतना वॉलेटिलिटी होती है तो ये चल सकता है। सो, यहाँ से अगर हम देखें ये हमें एक बॉटम मिला, देन ये सेकंड बॉटम मिला एंड ये थर्ड बॉटम मिला। ये हमारे को दिख रहा है कि ट्रिपल बॉटम का साइन है एंड इस ट्रिपल बॉटम को अगर हम देखें तो हमारे को ब्रेकआउट कहाँ मिला। सो नेक्स्ट डे जो हमारी ओपनिंग हुई पंद्रह मिनट के अंदर ही हमें इसका ब्रेकआउट देखने को मिल गया। एंड ब्रेकआउट में हमें क्या देखने को मिला, अगर हम यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशन लेते तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। सो, हमारा जो स्टॉप लॉस है वो होना चाहिए था अराउंड दिस लेवल। सो यहाँ पे अगर मैंने पोजीशन बनाई, ये मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। ऑल्दो ये इंट्राडे में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है तो हो सकता है आपको रिस्क रिवॉर्ड सही ना मिले, बट क्योंकि हमें ऑलरेडी यहाँ पे one is to one point three का टारगेट मिल चुका है इतने बड़े स्टॉप लॉस के साथ, तो हम क्या करेंगे, जो हमारा स्टॉप लॉस है फर्स्ट कैंडल के लो के नीचे बनाएंगे एंड उसको ट्रेल करते जाएंगे अपनी कॉस्ट के आसपास इंट्राडे के लिए। बट यहाँ पे हमने अपना पहला स्टॉप लॉस बनाया one is to one point five का, हमें ऑलरेडी यहाँ पे मिल गया टारगेट एंड यहाँ पे हम इसको ट्रेल करेंगे अराउंड दिस लेवल जो हमारा टॉप बनता है एकदम। सो, जैसे ही हमारे Triple Top के आसपास प्राइस और ऊपर चला गया, हम यहाँ पे इसको ट्रेल कर लेंगे एंड इसको हम आगे जाके होल्ड कर सकते हैं। अगर only if you are a risky trader, अगर आप नए नए आए हो तो आप one is to one point five के आसपास ईजिली निकल सकते हो। वन इज टू टू तो आपका बहुत ही अच्छा टारगेट इंट्राडे में बन सकता है। यहाँ पे अगर हम देखें आपने कितने परसेंटेज कमाया, सो अराउंड टू एंड हाफ परसेंट आपने दो से तीन दिन में ही कमा लिया, which is very very good. Intraday में आपने इक्विटी को पकड़ लिया and you can start from here, आप रिवर्सल्स पकड़ सकते हो एंड देखिए कितने बढ़िया तरीके से इसने काम किया है। तो एक बार मैं आपको परसेंटेज टर्म्स में क्लियरली दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ हमने कहीं अपनी लॉन्ग पोजीशन बनाई, यहाँ तक हमने इसको होल्ड किया 2.7%। यहाँ भी अगर आप लास्ट कैंडल पे भी निकल जाते हैं two hundred two point two five percent बना लेते एंड स्टॉप लॉस आपका रहना चाहिए था 1.37%। इसको आप थोड़ा थोड़ा ऊपर ट्रेल कर सकते थे, जैसे जैसे मार्केट ऊपर जा रही थी तो अराउंड दिस लेवल आप यहाँ कहीं इसको ट्रेल कर सकते हो, तो आपका स्टॉप लॉस बन जाता है 0.64%। सो आपको समझ आ गया होगा कितने बढ़िया तरीके से काम करते हैं। अब आपका काम है कि आप डेली में एग्जांपल्स ढूंढ के आप हमें बताइएगा कि कौन सा ट्रिपल बॉटम आपने कैच किया एंड कौन सा ट्रिपल बॉटम अभी फिलहाल मार्केट में बन रहा है। Let's go towards the outer of this video.
So guys I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको समझ आ चुका होगा कि triple top and triple bottom को कैसे ट्रेड करा जाता है, उसको कैसे समझा जाता है, रिस्क टू रिवॉर्ड कैसे बनाया जाता है, कौन से स्टॉक्स में कौन से टाइम फ्रेम पे बेस्ट काम करता है, आप हमें बताएंगे। Till the time appreciate us by liking this video, comment down below कि कौन से कौन से स्टॉक्स में आपको और एनालिसिस चाहिए जिसके बारे में आपके लिए नई वीडियोस लेके आए, एंड कौन से स्टॉक्स में Triple Top ट्रिपल बॉटम जैसी फॉर्मेशन देखने को मिल रही है। हो सकता है कई सेक्टर्स में भी आपको देखने को मिल रहा हो, so do let us know in the comments that as well. Till then subscribe to our channel, press the bell icon so you don't miss any updates on this channel, and till the time thank you.